साहब, मध्य प्रदेश में चुनाव का त्योहार शुरू हो चुका है। ऐसे में पंचायती चुनाव के नामांकन दाखिल होने लगे हैं। लोग अपने प्रचार के लिए घरों से बाहर निकल आए हैं। बड़े बड़े नेताजी इस समय जनता के चरणों में दिखाई दे रहे हैं। इस बार कोई अपने बाहुबल तो कोई अपने व्यवहार के दम पर चुनाव जीतने की कोशिश करेगा, लेकिन चुनाव लड़ेंगे जरूर। इस समय तो जेल में बैठा कैदी भी अपने आप में सरपंच के सपने सजाने लगा है। आज हम मध्य प्रदेश पंचायती चुनाव की कुछ खास खबरों को आपके सामने परोसेंगे। नमस्कार, मैं आशुतोष भार्गव, आप देख रहे हैं aayudh. मध्य प्रदेश में पंचायती चुनाव नजदीक है। ऐसे में मध्य प्रदेश में पंचायती चुनाव तीन चरणों में होंगे। पहला चरण पच्चीस जून, दूसरा चरण एक जुलाई और तीसरा चरण आठ जुलाई को संपन्न होगा। इन तीन चरणों में मध्य प्रदेश में पंचायती चुनाव होंगे और तीस मई से पंचायती चुनाव के नामांकन दाखिल करना लोगों ने शुरू कर दिया है, जिसकी अंतिम तिथि छह मई निर्धारित की गई है। अब देखना यह है कि मध्य प्रदेश में बीते चार दिनों में कितने नामांकन दाखिल हुए हैं। तो वहीं मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव राकेश सिंह ने यह सूचना देते हुए कहा है कि अब तक मध्य प्रदेश में बयालीस हजार से ज्यादा नामांकन दाखिल हो चुके हैं। इनमें से जिला पंचायत सदस्य के लिए एक हजार सत्तर, जनपद पंचायत सदस्य के लिए तीन हजार छह सौ चौरानवे, वहीं सरपंच के लिए लगभग पच्चीस हजार से ज्यादा अब तक नामांकन दाखिल हो चुके हैं। तो वहीं निर्वाचन आयोग द्वारा प्रशासन को ये सख्त निर्देश दिए गए हैं कि जितने भी नियम हैं उनका कठोरता से जनता द्वारा पालन कराया जाए। कोई भी शासकीय योजना है, अगर उसमें किसी राजनेता का फोटो है, बैनर है, तो उसे तत्काल हटाया जाए। कोई भी शासकीय योजना या फिर कोई राजनीतिक योजना है, उसे तुरंत लोगों की दृष्टि के सामने से हटाया जाए। सीधे सीधे जिन व्यक्तियों के पास भी अपने वेपन्स हैं, जिनके पास लाइसेंसधारी बंदूक है, वो अपनी बंदूकें थाने में जमा करवा के आए, आचार संहिता का पालन करें। साथ ही इस बार चुनाव आयोग ने एक और निर्देश दिया है कि जिला कलेक्टरों का ये काम रहेगा कि जिस स्थान पर भी बड़ी गतिविधि हो रही है, अगर उस स्थान पर कोई बड़ा कार्यक्रम हो रहा है, बड़ी सभा हो रही है, तो उस पूरे कार्यक्रम या सभा की वीडियोग्राफी होनी है। जिसके बाद राज्य निर्वाचन आयोग ने प्रशासन को ये निर्देश दिए हैं कि बिना किसी राजनीतिक हस्तक्षेप के इन विवाहों को संपन्न कराया जाए। इससे पहले भी मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan एक घोषणा कर चुके थे कि जिस पंचायत में जो चुनाव निर्विरोध होंगे उस पंचायत में मैं जाऊंगा और वहां की खासा चिंता करूंगा।
आपने कई बार मूवीज में देखा होगा कि एक आरोपी जेल में बंद है, लेकिन वो उसके बावजूद भी चुनाव लड़ता है। वोट पड़ते हैं और वो आरोपी चुनाव में जीत जाता है, उसका जश्न मनाया जाता है। मतलब जनप्रतिनिधि जेल के अंदर है। बिल्कुल वैसा ही मध्य प्रदेश की सतना और पन्ना जिले में देखने को मिल रहा है। सतना और पन्ना जिले की पंचायत सीटों से कैदी चुनाव लड़ने की तैयारी में है। असल में शैलेश शुक्ला एक साल पहले जेल गए थे, जिसके बाद उन्हें इस वर्ष चुनाव लड़ने के लिए अलग अलग स्थानों से परमिशन लेनी पड़ी। उन्होंने राज्य निर्वाचन आयोग, न्यायालय, जेल विभाग से विशेष अनुमति ली है, जिसके बाद उन्होंने भरजुना पंचायत से अपना नामांकन दाखिल किया है। इसके बाद पन्ना जिले में एक पंचायत है जहां पर एक कैदी चुनाव लड़ना चाहता है, लेकिन कुछ फॉर्म्स, कुछ कागजों की कमी की वजह से अभी उसमें थोड़ी रुकावट आ रही है। ऐसा नहीं कि ये पहली बार हो रहा हो जहां पर एक कैदी जेल में बैठकर चुनाव लड़ने की रणनीति बना रहा हो। इससे पहले भी अगर आपको याद हो दो हज़ार चार का किस्सा है, जहां पर बबलू श्रीवास्तव, अंडरवर्ल्ड माफिया ओम प्रकाश श्रीवास्तव चुनाव लड़ रहा था। उसने सीतापुर से चुनाव लड़ा भी था। उस समय वो बरेली जेल में कैदी बनकर रह रहा था। हालांकि उस समय उसने अपना दल से चुनाव लड़ा और चुनाव हार गया था, लेकिन चुनाव लड़ा जरूर था। ऐसे ही दो हज़ार चार में बिहार के लगभग पांच बाहुबली अपराधियों ने, लगभग पांच बाहुबली प्रत्याशियों ने जेल से अपना नामांकन दाखिल किया था। इसके बाद उसमें से कुछ लोग हारे थे, कुछ लोग जीते थे। कहने का मतलब कि ये पहली बार नहीं है जहां मध्य प्रदेश में जेल के अंदर बैठा कैदी सरपंच का चुनाव लड़ रहा हो। अब एक खास बात और देखने को मिलती है, वो खास बात यह है कि भारत में जेल के अंदर बंद कैदी चुनाव तो लड़ सकता है, लेकिन अपना मतदान नहीं कर सकता। इस बात को लेकर काफी पेच फंसा हुआ है। इस बात को लेकर केस सुप्रीम कोर्ट में भी चल रहा है। सुप्रीम कोर्ट में इस बात को लेकर सुनवाई लगातार चल रही है। यहां पर सुप्रीम कोर्ट हर बार ये बात कह देता है कि उस क्षेत्र में रहने वाला नागरिक जो अभी मूल रूप से उस क्षेत्र में रह रहा है, जो उसकी क्षेत्र की समस्याएं हैं, जो उनको समझता है, सिर्फ वही व्यक्ति मतदान कर सकता है। लेकिन जेल का कैदी चुनाव जरूर लड़ सकता है। अभी ये बात विचाराधीन है, सुप्रीम कोर्ट में लगातार इस बात पर सुनवाई होती है। इसी प्रकार की किस्सों के लिए देखते रहिए aayudh. आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं, साथ ही इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।